नमस्कार, स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं अर्पिता आर्य। आप देख रहे हैं बिजनेस आज तक, जिसमें कारोबार जगत की हर छोटी बड़ी खबर से हम आपको रूबरू कराएंगे। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं टॉप 10 news के साथ।
भारत सरकार के बिटकॉइन को बैन करने के प्रस्ताव से दुनिया भर की क्रिप्टो करेंसी में 15% से ज्यादा की गिरावट। सरकार कर रही है संसद में क्रिप्टो करेंसी को बैन करने का बिल लाने की तैयारी। 2021-22 में 9% की दर से बढ़ सकती है देश की अर्थव्यवस्था। कोरोना पर नियंत्रण, खर्च में तेजी के चलते गोल्डमैन सैक्स ने लगाया अनुमान। जीएसटी रेट बढ़ाकर 3 लाख करोड़ रुपए कमाने की योजना पर सरकार कर रही है विचार। जीएसटी रेट को 5 से बढ़ाकर 7 और 18 से बढ़ाकर 20% करने के प्रस्ताव पर पैनल करेगा विचार। टैरिफ बढ़ाने से एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया की आमदनी में होगी बढ़ोतरी। केवल 28 दिन में एयरटेल 700 करोड़, वोडाफोन आइडिया 540 करोड़ रुपए ज्यादा कमाएंगे। सेबी के चेयरमैन ने निवेशकों को फिर से आगाह किया, कहा बाजार की अफवाहों के आधार पर पैसा न लगाएं निवेशक। स्टार हेल्थ का आईपीओ 30 नवंबर से 2 दिसंबर तक निवेशकों के लिए खुलेगा। राकेश झुनझुनवाला की होल्डिंग वाली कंपनी के आईपीओ का प्राइस बैंड 870 से 900 रुपए। मूडीज ने आरामको की हिस्सेदारी न खरीदने के निर्णय से रिलायंस के क्रेडिट क्वालिटी के बेअसर रहने का किया दावा। कहा सऊदी आरामको को हिस्सेदारी बेचने से रिलायंस की बैलेंस शीट ज्यादा मजबूत होगी। साइबर अटैक में वेब होस्टिंग कंपनी गोडैडी के 12 लाख ग्राहकों के डेटा लीक। कस्टमर्स की ईमेल आईडी और फोन नंबर समेत कई निजी जानकारियों को थर्ड पार्टी ने एक्सेस किया। कोवैक्सीन के असर पर लैंसेट इन्फेक्शियस डिजीज जर्नल में प्रकाशित रिपोर्ट। कोवैक्सीन की 2 डोज कोरोना रोकने में 50% असरदार। पिछली रिपोर्ट में 77.8% प्रभावी बताया था। टूरिज्म को बूस्ट देने के लिए 180 नई ट्रेनें चलाएगा रेलवे। प्राइवेट कंपनियों को लीज पर ट्रेन की मिलेगी मंजूरी।
25 नवंबर को जेवर स्थित नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की नींव रखी जाएगी। एशिया के इस सबसे बड़े हवाई अड्डे के शुरू होने के बाद उत्तर प्रदेश को इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास में बड़ी सफलता मिलेगी। आखिर कैसा होगा ये एयरपोर्ट और क्या है इसकी खूबियां, इसका जायजा लिया हमारी संवाददाता नेहा बाथम ने।
25 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jewar airport का शिलान्यास करने जा रहे हैं। यानी कि इस Jewar airport की परिकल्पना जो लंबे वक्त से करी जा रही थी, अब दरअसल शक्ल लेने के लिए तैयार है। कैसा दिखने वाला है Jewar airport, हम आपको समझा देते हैं इस छोटे से मॉडल के जरिए। दरअसल 3 फेजेस में इस एयरपोर्ट को बनाया जाएगा। पहला फेज जिसमें 2 रनवे पट्टी तैयार की जाएंगी, उसके बाद दूसरा फेज जिसमें 3 और रनवे पट्टी तैयार की जाएंगी और तीसरा फेज जिसमें 3 और रनवे पट्टी, यानी कुल मिलाकर 8 रनवे पट्टी का ये मेगा प्लान, ताकि बेहतर कनेक्टिविटी इस एयरपोर्ट को दी जा सके। क्या है ये पूरा मेगा प्लान, क्या है इसकी खासियतें? Jewar airport की महत्वता समझने के लिए और बताने के लिए हमारे साथ इस वक्त महेश शर्मा जी खुद मौजूद हैं। महेश जी, एक बहुत बड़ा मौका 25 तारीख को होने वाला है, लेकिन इस बीच आप हमारे दर्शकों को दरअसल ये समझाइए कि इस एयरपोर्ट की खासियत क्या होने वाली है, क्यों ये बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है, क्यों इसके लिए इतनी तमाम तैयारियां जिसका जायजा लेने स्वयं मुख्यमंत्री आज पहुंच रहे हैं।
देखिए, पहली बात तो एनसीआर क्षेत्र में एक बहुत बड़ी ज़रूरत थी। लगभग 6 करोड़ संख्या को एक एयरपोर्ट पूरा नहीं कर सकता था और हमारी संस्था इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने वार्निंग दे दी थी कि 2023 तक हमारे एयरपोर्ट, दिल्ली वाला एयरपोर्ट अपनी क्षमताएं पूरी कर चुका होगा। खुशी की बात यह कि देश का सबसे बड़ा हवाई अड्डा, एक हवाई अड्डे को संपूर्ण जब कहा जाता है जब उसमें 3 सुविधाएं पूरी होती हैं, सवारियों के लिए और ह्यूमन जो हमारा लोड होता है उसको पूरा करने के लिए, दूसरा होता है एयरपोर्ट के साथ साथ कार्गो का होना, सामान लोड होने के लिए, क्योंकि एक जहाज में अगर मान लीजिए किसी दिन सवारी 400 में से 200 रह गई तो 200 सवारी के इक्विवेलेंट उसमें सामान बोझा रखा जा सकता है। तीसरी चीज होती थी हवाई जहाज की रिपेयर का, MRO जिसे हम कहते हैं। वह तीनों व्यवस्थाएं एक ही जगह, 5000 से हेक्टेयर से ज्यादा की ये भूमि, और इतनी भूमि और कहीं उपलब्ध भी नहीं थी और दिल्ली के पास की पास, तो तीनों जरूरतों को पूरा करता हुआ एक औद्योगिक नगरी नोएडा, ग्रेटर नोएडा से जुड़ा हुआ।
चुनावी परिप्रेक्ष्य से ये इवेंट कितना अहम रहने वाला है, सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे देश के विकास के लिए इसे एक अहम केंद्र माना जाएगा। ये Jewar airport जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिसका शिलान्यास करने वाले हैं 25 नवंबर को, दरअसल पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ कई आसपास के जिलों की भी कनेक्टिविटी को बेहतर करने वाला है। डोमेस्टिक एयरलाइंस, इंटरनेशनल एयरलाइंस, हर लिहाज से ये एयरपोर्ट एक वैश्विक पटल को उत्तर प्रदेश को पहुंचाएगा। और साथ ही आप ये समझिए कि कितनी बड़ी लागत से इसका निर्माण किया जा रहा है।
क्रिप्टो करेंसी पर अचानक से सरकार ने यू टर्न ले लिया है। इसे रेगुलेट करने के संकेतों के बीच सरकार संसद के शीतकालीन सत्र में बिल लाकर निजी क्रिप्टो करेंसी में निवेश को बैन कर सकती है। इसके असर से दुनिया भर में बिटकॉइन, इथेरियम और टीथर जैसी लोकप्रिय क्रिप्टो करेंसियों में 15% से ज्यादा की गिरावट आ गई है।
निजी क्रिप्टो करेंसी को बैन करने के लिए सरकार संसद के शीतकालीन सत्र में बिल पेश करेगी। The crypto currency and regulation of official digital currency bill 2021 में देश की सभी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी पर प्रतिबंध लगाने की मांग की गई है। इस बिल के संसद से पारित होने के बाद बिटकॉइन और ईथर जैसी क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने वालों के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। हालांकि इस बिल में ये मांग भी की गई है कि क्रिप्टो करेंसी की तकनीक और इसके इस्तेमालों को बढ़ावा देने के लिए कुछ अपवादों को अनुमति दी जाए। The crypto currency and regulation of official digital currency bill 2021 में आरबीआई से आधिकारिक डिजिटल करेंसी के क्रिएशन के लिए एक फ्रेमवर्क बनाने की भी मांग की गई है। सरकार का ये अचानक से लिया गया फैसला हैरान करने वाला है। दरअसल कुछ समय पहले तक इसके लिए रेगुलेट बनाने की चर्चा हो रही थी। खुद पीएम की अध्यक्षता में इस मसले पर सरकार के कई मंत्रालयों ने बैठक की थी, लेकिन इसके बाद पीएम ने इसके गलत हाथों में जाने को लेकर चिंता भी जाहिर की थी।
Take cryptocurrency or Bitcoin, for example. It is important that all democratic nations work together on this and ensure it does not end up in wrong hands which can spoil our youth. Friends, we are at a historic moment of choice, whether all the wonderful powers of technology of our age will be instruments of cooperation or conflict.
इस चिंता के बाद क्रिप्टो करेंसी के भविष्य पर फिर से सवालिया निशान लग गए थे। क्रिप्टो करेंसी पर प्रस्तावित बैन की खबरें सामने आते ही इनमें धड़ाधड़ बिकवाली शुरू हो गई। इस बिक्री के असर से कुछ ही घंटों में बिटकॉइन 18.5%, इथेरियम 15.5% और टीथर 18% से ज्यादा लुढ़क गई। ये गिरावट इस लिहाज से खास मायने रखती है कि भारत में करीब 8% लोगों ने क्रिप्टो करेंसी में निवेश किया है। इन निवेशकों ने करीब 70,000 करोड़ रुपए कई तरह की डिजिटल करेंसी में लगाए हुए हैं। ऐसे में निवेशक अपनी गाढ़ी कमाई के डूबने के डर से परेशान हैं।
काफ़ी इन्वेस्टर क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट कर चुके हैं, तो I think government को उस एंगल को सोचते हुए इसको बैन की जगह सही रेगुलेशन करना चाहिए। जैसे यूएस ने रेगुलेशंस लेके आ गए, तो I think India को भी सही रेगुलेशंस लाने चाहिए, क्योंकि एक तरफ गवर्नमेंट कह रही है कि वो खुद के क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करना चाहती है और दूसरी तरफ प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी को बैन करना चाहती है, तो ये बात मुझे समझ में नहीं आती।
ये प्राइवेट क्रिप्टो मीन्स जो MLM से यूटिलाइजेशन हो रहा है या जो भी आदमी फेक क्रिप्टो ला के मार्केट से पैसा उठा लेते हैं, पब्लिक का पैसा चोरी कर लेते हैं, तो उनके लिए कंसर्न है आरबीआई का, is not कि हम बिटकॉइन बैन की बात कर रहे हैं। ये भी गवर्नमेंट की तरफ प्रपोजल जा रहा है और गवर्नमेंट इसको रेगुलेटर के साथ मिलकर इसमें रेगुलेशंस लाने की चिंता पे है।
सरकार के रुख से अभी तक यही संकेत मिल रहा था कि क्रिप्टो करेंसी को पूरी तरह बैन नहीं किया जाएगा, लेकिन अब इस बिल के बाद माना जा रहा है कि केवल आरबीआई की डिजिटल करेंसी को मान्यता मिलेगी और बाकी सभी करेंसी भारत में बैन हो जाएंगी। आज तक ब्यूरो।